वेलकम बैक तो मैं यूरिप चैनल सान नौन स्ट्रॉप इसमी गाइस वीजसानुएं यूर वाचिंग सान नौन स्ट्रॉप तो गाइस गेन हम बाग उदर अमेजिंग वीडियो आज मेरा गला थोड़ ऐसा खराब है ठीक है पकिस्तान से जिंदा भाग मेजर गौरव आरिय आर्मी से हैं और इनकी ठग लाइफ की उपर आच्छा हम लोग प्रेक्शन वीडियो देखेंगे बहुत टाइम से जो है वह मुझे इनकी रिक्वेस्ट आ रही थी कि इनकी ठग लाइफ देखें बहुत अच्छी होती ही मैं इनका वाइन आट देख लेते हैं और मेजर जी निची जो हैं वह पाकिस्तान के खिलाएफ कफी बनाते हैं आध्य जो हैं वह लोग इनकी रोस्ट को पाकिस्तान को जब रोस्ट करते हैं तो तुम लोग मुझे वैसे वीडियो से जज्रस करते हो जो के मेरे लिए फिर रियक्त करना भी मुश्किल है था बट या करें उसको आज़े टास्क लेती हुआ झालो आए ज़ू करते हैं पोड़ा पाकिस्टान है तब तक ऐसे हैं तोड़ी आपको थोड़ी सी डिटेउल असे क्यों पाकिस्तान रहें से क्यों घूरूत आडा चुकी है पाकिस्तान में महंगा you बéisर ज्यादा g एक मैसिव किसम की उज़ किसम की थे पाकिस्तान से जा चुक comes of भी जाना चारें वह अपनी लाइफ को सि आफ करना चाहते हैं पकिस्तान से जिंदा भाग कि रग-rग से वाइफ है मेश hèoc k मेजर और मॉका मिलते ही चौका मारने से पीछे नहीं हिटται तो पाकिस्तानी वह पिरहना है जो खुद को खा रहे हैं हमें पॉलिटिशन्स का रहे हैं अगर पाकिस्तान का जिक्र हो गया तो बस फिर मेजर नहीं रुखते पाकिस्तान एक ऐसी गाली है जो कि पहाड के नीचे जा रहे हैं बड़ी स्पीड से और उसके ब्रेक फेलो चुके हैं उसके ब्रेक फेलो चुके हैं गाली का कोई ड्राइवर है नी और पैसंजर बेहोश है ना ब्रेक है ना ड्राइवर है कोई निये बचाने के लिए गाली फिर आप पैसे लगा के गाली गोर धका हो ना क्यों वाइशोड भी स्पेंड मनी हम क्यों पैसा खर्च करेंगे यह दूंग वरी फाइन जॉब ऑफ डिस्टॉइं यॉसल्स भाव विष्टी हो रही है मेजर की माने तो एक अकेला पाकिस्तान ही कई देशों को भारी पर सकता है और बात में दम भी है जानिये कैसे साथी अरेबिया, मलेशिया, इंडोनेशिया, सब को मिला के लेकर डूब जाएगा इसी पेस्टी हमें नीची है सर, सौरी मैं हाथ जोड़के मापी मांग रहा हूं आप यह मोडस्टी, सुकार कर रहे है कि पाकिस्तान को जहलने की हिम्मत तो इंडिया में भी है आपके महरबानी, सर मेरी बात से यह जब सामने वाले को बोलने का मोखा देते हैं, तो भी सामने वाला कन्फीज रहता है कि क्या मैं बोलू या नहीं, च्छिव जब वो बोल देंगे, उसके बाद जो जवाब मिलेगा वो तो तगड़ा ही रहेगा, और भुलाई होना तो आपके अंदर से कुछ बुलबुले निकल रहे हैं, आप बुलबुले निकल रहे हैं, सर, फ्लीज ऐसे शुरुआत होती है, मेजर गॉरावार की ट्रोलिंग क्लास कोर कमांडर लहोर की पतलून, जनरल सल्मान बट जो था ना, इनका, उसकी पतलून डंडे पे डालके उसका जुलूस निकाला था पूरे लहोर में, कि ये देख लो भाई और बेनो, ये कोर कमांडर लहोर की पैंट है ये बहुत नाजुक सुरते हाल है सिर्फ एक ही चीज़ में एक्सपर्ट है पाकिस्तान और वो है ये चीज़ एक डिबेट ने मेजर गौरवारे ने सुईकार लिया कि इंडिया में टॉलेट की कमी है और इसके पीछे का कारण बहुत ही चौका देने वाला अगर इनका बस चले तो इंडिया और पाकिस्तान के बीच में तो ये हजार फिट की दिवार बनाने वाले है ताकि शकाली ने देखना पड़े उन लोग की हमें आपके साथ कुछ ही चाहिए मैं ये चाहता हूं एजन इंडियान की हजार फुट की दिवार बन जाये ना हवा आये ना परिंदे आये महां से जाना तर इंडियान्स ऑल्मोस सभी इंडियान्स का यही कहना है कि दू से नमस्ते हो जाए ऐसे देश से पाकिस्तान का निक्लिवर वैपन को लेका जो आप्सेशंन है कि किस बात की धनकी है और कौन से बहुत बड़ी उपलब्धी है जब जब पाकिस्तान के मंत्री लोग अपने देश के लोगों के सामने जोटी धिंगे हागते हैं या फिर बड़ी बाते खरते हैं तब तब मेजर गौरावारे आते हैं उनको घसीट के जमीन पर लाते हैं और फिर उन्हें असलियत से रूबरी होना पड़ता है और शरम से उनका चेहरा लाल हो जाता है सामने वाले के पूरे किये धरे पे एक बार में पानी फेर देते हैं मेजर आ रहे हैं ऐसे भी पाकिस्तान ने कब की स्टेश की मदद किये मैं नहीं बता हूंगा अगर आपको याद है तो कमेंट्स में बताईए ले मुझे मज़े मजाख नहीं उलवाना अपनी चीज का में बताया कि पाकिस्तान के ले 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 लिए लुग ने बताया कि पाकिस्तान के लेडियों लोग हैं जो इनकी लंकादा है मेजर जंजुआ आपको याद होंगे पहले भी कई सारे वीडियो मेजर गौरावारे और मेजर जंजुआ के बीच के भिडंत वाले वाइरल हो चुके और बड़े इंटलेक्शन बनके टीव डवेट में आपको बैठते हैं और इंटलेवान जैसी बाते करने की कोशिश करते हैं लेकिन आनता इंसल्ट ही कर वाथ है आप कुछ नहीं कर सकते हैं अभी आपको साथ 10.000.000.000 पाकिस्तान के सोल्जर पूरे इसका खुलासा भी एक बर मेजर गौरावारे ने किया आप किसी सोल्जर को जब बोलते हो कि तुम जाके लड़ो कोई रेक्रूर्ट होता है कोई यंग्स्टर होता है जो कहता मुझे फॉट जोइन कर नहीं है आप उसको कुछ तो ट्रेनिंग दोगे कैसे मिलती है पाकिस्तानी सोल्जर को ट्रेनी कि जी आप क्या करते थे मैं जी खुर्पी चलाता था पहले पौदे बोता था मैं खेत में अच्छा तुम पौदे बोते थे यह लो एक फोटे सब जाओ लड़ो जलम के मारे बहुत परेशान हो यह क्या करना है हम पर परैंटामैंटिया में सकको लिशानह डेसे जन marked one प्र जैशन व्होता पाकिस्तान वहाँ laughter तो ऐसे में मेजर गौरवारे ने उनका भला सूचा यहां पर मेजर गौरवारे ने साबित किया कि वह पाकिस्तान के वेल वेशर हैं उन्हें इस जलों पर नमक ना चिड़कते हुए मरहम लगाने की एडवाइज दी लेकिन इसके बाद अड़ना बूसामी ने मेजर गौरवारे को मना किया कि अड़वारे ने उन्हें चोड़ दी लेकिन पाकिस्तान का भला सोचने से पीछ नहीं इते उन्हें अक ओर नुसका बता दिया जिससे यह जलन कम हो सकती है कश्मीर की तरक्की हो रही है और ये हमको नहीं पच रहा है और आगे जो भी आएगा एमेरिकन प्रेजिनेंट आएगा यूके का प्राइम इनिस्टर आएगा उसको हम कश्मीर में वेलकम करेंगे बद ये बात है पाकिस्तान में हो रहे है करप्शन का तो कोई मुकाबला ही नहीं है दूसरी ये चीज़ है कि हम लोग जो करप्शन की बात करते हैं हम बात कर रहे हैं जो पाकिस्तानी मीडिया ने पोल खोली है आपके फेमस पीजा जेनरल्स जो खांदानी पैसे वाला नहीं है लेकिन 1.500 पीज़ा की दुकाने हैं कर लोगे ऐसा आपने हमारे यह कोई ऐसा करे न और मैं यह नहीं कह रहा है कि हमारे यह करप्शन के केसे नहीं हुए उसकी बेल्ट उतार के उसको बाहर पहग दिया जाएगा इमीडिटली आपने बड़ी खुबसूरत बात करी अगर अगर हम गिद्ध हैं और आप हमें गिद्ध कह रहे हैं तो इसका मतलब आप यह तसलीम करते हैं कि आप बढ़ने वाले हैं तब ही तो गिद्ध का आता है मामला बीच में अब देखिए मैं सामने वाले को उसी की ब आगला अपने में लिवी अगया है बात तो सहीये, पाकिस्तान के लिए बोलने के लिए कुछ है नहीं तो ओबसली किसी और टॉपिक नहीं बात करना पड़ेगा ये कारण है, चाइना के गुणगाने का, पाकिस्तान और चाइना का प्यार एक तरफा है, एक तरफा मतलब यह मर्दारवार एक तरफा नहीं, वनसाइड और इसकी कहानी में गुरावारे सुनाते हैं तरफा मतलब यहैं आरसे हैं कि तरफे।सीर रहतके हैं वर जालन आकिस्तान मांगेस, दो नहीं से सपुने पेँडो लूगाας, अलओ, प्यूइन छालते हैं के आपन को उर्दी फ्यूस है, यहदा मृगास, आक सरफ यह मृदी पाटानियों और यह सुना हैं, जामेननगा वहां तो बस उठा उठा के ले जाया गया है, मांग मांग के यह बात तो है, किसी लैंग्वेज की बेकदरी कैसे करना है, पाकिस्तान के लोगों को पता है नुकलियर वेपन की धांस जने वाले ड्यान देना चाहिए, तो यह ज्यादा बेटर होगा यह नो, वी आर नुकलियर वेपन स्टेट, वहल वेट यह स्टेट, तो जुई आरी बात इस नुनो सार सार चेटो सार, बातों को बच्चों अली बाते मतरो मेरे सामने हम एक एक अटमी ताकत हैं, एस टाप की बाते करते हैं, फिर मेजर गॉरव आरे का दिमाग सनग जाता हैं कुछ वा नुकलियर वार कुछ नहीं हुआ, कलम गुछ जाएंगे लाहर के अंदर, उदर तो आमने गुछ के मारा था ना अब पंगा लेलियन है, अब देंगे बत्ती अब गॉरव उदर तो आमने गुछ के मारा था ना, वो लिमिटेड वार कहा था तो सर एक मने एक बाद बताओ क्यों जूट बोलते हो, मैं यह कह रहा हूँ, पाकिस्तान एक अगेली बदनसीब कौम है जो अपने बच्चों से जूट बोलती है यू लाइ टू यू चिल्रण रख रख के बे रहे हैं अब हमने घुश्के माराओ, युट्री तरु ओर ठीमारा था आपके सॉल्जेंट की लाशन थे ही टाई शरमानी चिहे आपके अपकी लाशन थे ह ju क्यो जूट बोते है आपने बच्चों से क्या मू पुल को दाई Sir, 1 minute, आप क्या गुश के बानेगें गुश के बानेगें क्या पच्छ इतने बड़े होगे अभी ताव श्रम नियाए आपको, आपने अभी भी तेन सो चारणाशिय पड़ियां करगिल में, अभी तक शरम नियाए सर्ण दो और सब्सक्राइब काश दो पाकिस्तानी लोगों अभी तक शर्म नीए जनरल जूटा ऑगें विल क्लिंटन के पैर चुए बाप ने मार दिया अपु ने मार दिया मास कर दो बुल गया था इतने बटन पठे ऑप कें गया किस्लें गुटन पड़े ते बिल क्लिंटन के अ पोलते हो सर, इतने बड़ी आपके हुबर हो गई है, अपने बच्चों से जोन बोलोगे? बच्चे विलाएंगे तो फे तो यही सब संने को मिलेगा बच्चे विलाएंगे, आपको जोनता है सर डेज़ अब जोनता है निकलियर विग्गेर कुछ नहीं है यह फुस फटाके हैं दिवाली के जो भी सुन रहा है और यह जो स्क्रीन में इसको भी ठोक है मेजर आउड अप कंटोर हो जाते हैं जब सामने वारा उल्टी बात करता है बिना सरपर की बात करता है और खास करकी इंडिया की खिलाफ अगर बात करता है टीवी स्टूडियो को जंग का मैदान बना लिते हैं विज देफिलेशन का मतलब इस बन इट्रिवर्स हो गया पाकिस्तान जिन्दा बाद नहीं पाकिस्तान से जिन्दा भाग अब सुनिये मेजर गौरा गौरा संजा रहे हैं पाकिस्तान का मौजूदा हाल वहां का हाल ऐसा है कि वहां के लोग वहां से भागना चाहते हैं अब से देफिलेशन का मतलब जान चुठा का भागना है हौँई वहां से प्रषटान चाहते हैं मतलब जान चुठा का भागना है मांसे पाकिस्तान को छोड़ के जाना चाहते हैं पाकिस्तान की बेस्ती बेस्ती हो रही है चाहिए कुछ भी है यार पाकिस्तान हम लोग गुर्बत में मारे है पॉलिटीशन हमारी बात नहीं सुन रहे ठीक है अब क्या करें हम अपनी कंट्री से तो प्यार करते हैं हम भी चाहते हैं हमारी कंट्री आगे भड़े और यह लड़ाई जगड़े इंडिया से बैठके मतलब लड़ाई करना और यहां से पाकिस्तान से भी बैठके वह मतलब हम बिंडिया के एकलाव बोलते हैं इंडिया में बैठके वो लोग पाकिस्तान के कलावब बोलते हैं इन लोगों के दर्मेयान मैं कहते हैं कभी सूल्ह चोटीन नहीं और गाली देने से धूुकर ऑसकी deshalb यही मैं और बाट यहां उन्मिजफेश क्योंत बहुत सारी चीज़ें जो है वस्वीडियो के थुरू पता चलें आप लोग को कैसी वीडियो लगी कमेंट सेक्शन के अंदर जुरूप आईगा जिसने मुझे वीडियो सजेस्ट की याना कसम से तुम बहुत बढ़े ना ठोड़ दो मैं कुछ निकाना चाहरी है तुम लोग कि है Anda unा नाव आईगा पहुत पता चाहरी मुझे कमाना चाहरी है